Hello friends, welcome to my new YouTube channel Professor Parag Patel. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको मैथ्स रीजनिंग के जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है उन सभी के लिए डेप्थ में पूरा डिस्कशन करवाने जा रहा हूँ। रीजनिंग का ही एक टॉपिक एंड बहुत इजी टॉपिक है, उसका नाम है कोडिंग डिकोडिंग। गुजराती में हम उसको बोल सकते हैं संकेत विसंकेत। तो आज का ये जो भी लेक्चर है उसमें हम कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आंसर कैसे समझेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, और उसमें भी कोडिंग डिकोडिंग के थ्री टाइप्स होते हैं। There are three types of coding and decoding. Types one, alphabet to symbole. यहाँ पर अल्फाबेट्स के सामने अलग-अलग Symbole में कोडिंग हुआ होता है। Next, alphabet to number. Type two में अल्फाबेट उसके सामने अलग-अलग नंबर्स में कोडिंग हुआ होगा। And third and last type, alphabet to alphabet. Alphabet के सामने अल्फाबेट में ही कोडिंग हुआ होगा। So there are three types of coding decoding. आज का जो लेक्चर है उसमें आप पार्ट वन, टाइप वन प्रॉपरली समझ जाएंगे कि alphabet to symbole coding decoding कैसे होता है, क्वेश्चंस उसके आंसर कैसे सोल्व करेंगे। आज इस लेक्चर में हम देखेंगे कि alpha to symbole coding decoding कैसे हम सॉल्व करते हैं। So it is a part one about coding decoding. We are focusing alpha to symbol coding decoding कैसे होता है।
जैसे कि आप बोर्ड पे देख रहे हो, अल्फा मीन्स अल्फाबेट्स सभी को मालूम है sir, A B C D E up to Z. So जो हम ए बी सी डी बोलते हैं उसी को हम बोलेंगे भाई अल्फाबेट्स। सिंबल्स, सिंबल्स बहुत सारे होते हैं, अलग-अलग टाइप के बहुत सारे सिंबल्स यूज़ होते हैं कोडिंग डिकोडिंग में। थोड़े बहुत आपके सामने यहाँ पे मैंने प्रेजेंट किया है, ये सभी अलग-अलग सिंबल्स है। उसमें फिगर्स भी आ जाता है, उसमें वन टू थ्री नंबर्स भी इंक्लूड हो जाते हैं। अब पेपर में इसके क्वेश्चंस कैसे होते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। So these all are questions one to five. Question इस तरह से हो गए present, like first question, if table is coding by this symbole and lamp is coding by this symbol, then A B L E is equal to what? जो आपकी कॉम्पिटिटिव पेपर्स होते हैं, क्वेश्चन पेपर्स, उसी में इसी तरह के क्वेश्चंस रखे जाते हैं। अब हमें फाइंड करना है कि भाई able A B L E का आंसर क्या होना चाहिए, उसका कोड क्या होना चाहिए। तो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको इस तरह से समझना है। So in the second part solution में देखते रहो। टी उसका सिंबल है अल्फा, ए उसको एरो से डिनोट किया है। सो हर एक अल्फाबेट उसका अलग-अलग सिंबल यहाँ पे यूज हुआ है, आप क्लियरली देख सकते हो। In the same way lamp L A M and P. अब दोनों वर्ड्स में एक कॉमन लेटर आता है ए, जो आपने नोटिस किया हो तो। यहाँ पर भी ए उसका सिंबल एरो है, यहाँ पर भी ए उसका सिंबल एरो है। तो तुरंत हमें पता चलना चाहिए सर पर्टिकुलरली जो भी लेटर्स है उसके अलग-अलग सिंबल यूज होते हैं। अब मुझे फाइंड करना है ए बी एल ई उसका क्या आंसर होना चाहिए। तो आप क्लियरली देख सकते हो A that means arrow, Then B, B के लिए हैज यूज हुआ है, ये Symbole यूज हुआ है, राइट। सो बी के सामने बता दिया मैंने। फिर एल, एल के लिए स्क्वायर है यहाँ पर, एंड ई, ई इसके लिए यहाँ पर जीरो लिखा है या सर्कल, आप जो भी बोलो। So this is a correct answer of this question. Now second question, second question, extra is denoted by coding by these symbols, Adidas is coding by these symbols, then S T A T उसका आंसर कोडिंग में क्या होगा। सॉल्यूशन यहाँ पे समझो फिर से। ई उसके लिए ए लिखा है, एक्स के लिए हैज है, टी उसके लिए एक्सप्लोरेटरी है, आर के लिए थ्री लिखा है, ए के लिए अल्फा है। तो बहुत सिंपल एक्सरसाइज है ये, इसके लिए कोई एक्स्ट्रा रूल्स या नॉलेज का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। बस कौन से कौन से लेटर के लिए कौन सा Symbole यूज हुआ है वही पेपर में देखना है। फिर यहाँ पर एडिडास के लिए भी हम समझ सकते हैं। अब मुझे फाइंड करना है एस टी ए टी, उसका कोडिंग डिकोडिंग क्या होना चाहिए। लाइक एस, सो एस के लिए यहाँ पर स्टार यूज हुआ है, सो एस उसका आंसर हमने लिख दिया स्टार। फिर टी, टी के लिए Symbole मिल गया आपको। Then ए, अब ए यहाँ पर भी अल्फा है, यहाँ पर भी ए में अल्फा है। ऑलवेज याद रखना जो भी कॉमन लेटर होते हैं उसके Symbole सेम ही होने चाहिए। लाइक ए उसके लिए मुझे लिखना है भाई अल्फा, एंड टी अगेन तो Symbole वही रिपीट होगा, टी के लिए Symbole वही रिपीट होगा। Now next third question, question number three. If Noida, N O I D A is equal to three nine six five eight है। अब यहाँ पे सिंगल वर्ड है, उसका सामने कोडिंग है, तो आपको पता चलना चाहिए कि एक एक लेटर के लिए सामने एक एक नंबर है। मुझे फाइंड करना है then India is equal to क्या होना चाहिए। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन is, कैसे सॉल्व करना है।
एन उसके लिए थ्री लिखा है, ओ उसके लिए नाइन यूज हुआ है, आई उसके लिए सिक्स, डी उसके लिए फाइव एंड ए उसके लिए एट। अब मुझे इंडिया, सो आई उसके लिए कौन सा नंबर था? सर आई उसके लिए सिक्स यूज हुआ है, सो मैं यहाँ पे लिखूंगा पहले सिक्स। एन के लिए, एन के लिए थ्री नंबर है, सो मैं यहाँ पे लिखूंगा थ्री। Now D, D के लिए फाइव नंबर है, so next number is five. फिर से I repeat होता है यहाँ पर, सो आई उसके लिए अगेन मुझे सिक्स रिपीट करना है। एंड लास्ट में ए, ए उसका नंबर है, ए उसका नंबर है eight. So I think first two से भी कंपैरिजन में ये थर्ड क्वेश्चन इजी है, एक ही कोडिंग डिकोडिंग है, बस आपको लेटर वाइज कौन से कौन से नंबर यूज होते हैं वही आंसर में बता देना है। Now fourth question, fourth question is if glare is equal to six seven eight one zero, monsoon उसको भी नंबर में कोडिंग किया है। So R A N S O M क्या आंसर होना चाहिए? फर्स्ट वन टू और ये क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है? फोर्थ क्वेश्चन में वन टू में सिंबल्स यूज हुए थे और यहाँ पर नंबर्स का यूज हुआ है। सो अल्फा टू Symbole में ऑलवेज Symbole हो ऐसा जरूरी नहीं है, कई बार नंबर्स भी यूज होते हैं। चलो सॉल्यूशन फोर्थ क्वेश्चन का। जी उसके लिए सिक्स बोल सकते हैं हम, एल उसके लिए सेवन, ए उसके लिए एट, are उसके लिए वन, ई उसके लिए जीरो। सेम वे मानसून में भी हम यहाँ पर लेटर एंड नंबर का पेयर बना सकते हैं। R A N S O M का आंसर क्या होना चाहिए? R that means one number, A उसके लिए एट, एन, एन के लिए नाइन नंबर यूज हुआ है, एस फाइव, ओ, ओ के लिए 3 एंड एम, लेटर एम उसके लिए नंबर 2 यूज हुआ है। सो, ये जो कोड था रैंसम, उसका डी कोडिंग हमने फाइंड कर दिया। So I think question 1, 2, 3, 4 तक किसी को भी प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। ये बहुत इजी क्वेश्चन समझने में है, सॉल्व करने में है, इसके लिए कोई प्रॉपर रूल्स या शॉर्टकट की ज़रूरत नहीं है। Now last question number 5, वो भी डिस्कस करते हैं हम। If P A G E coding by this symbol, S O R E coding by this number, then P E A S is equal to question mark. क्या होना चाहिए उसका डिकोडिंग, चलो समझते हैं। अगेन ये P A G and E, same way S O R and E. तो P उसके लिए कौन सा नंबर यूज हुआ है, 3 सर। P उसके लिए 3 लिख दो। E यहां पर भी अल्फा है, यहां पर भी अल्फा है, सो E उसका आंसर हुआ, डिकोडिंग हुआ अल्फा। Then A, A उसके लिए परसेंटेज का सिंबल है, एंड लास्ट S, S के लिए 8 नंबर लिखा हुआ है। So I think my dear students, my dear friends, आप सबको ये first exercise alpha to symbole कैसे कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं पता चल गया होगा। सो फ्रेंड्स, आज हमने जो टॉपिक डिस्कस किया कोडिंग डिकोडिंग का, अल्फ़ाबेट्स टू सिंबल, उसका एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज आपके सामने मैंने पेश किया है। टाइम निकालकर ये 4 क्वेश्चन, उसके कोड जो भी है उसका कोडिंग आपको डिफाइन करना है। आप सबके पास मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अगर ये एक्सरसाइज सॉल्व हो जाती है तो मुझे भूले बिना ये एक्सरसाइज के आंसर व्हाट्सअप करना मत भूलना। एंड ऑल्सो Advise your friends to subscribe my channel, to like my channel. अब जो भी हमारा नेक्स्ट यूट्यूब का लेक्चर होगा उसमें हम डिस्कस करने जाएंगे step number two, alphabets to numbers, coding decoding उसका कैसे होगा। अब वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। There are so many different types of questions, how to solve that question, उसकी शॉर्टकट ट्रिक, ट्रिक्स होती है, वो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। Have a good day friends, tata bye bye, see you.